Good evening everyone. I hope आप लोगों को मेरी आवाज़ साफ आ रही होगी और मेरा वीडियो भी साफ आ रहा होगा आज। uh, मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बस ज़रा uh, लिख दीजिएगा कि वीडियो इज़ ओके और ऑडियो इज़ ओके, ज़रा मैसेज दे दीजिए। कल थोड़ा गड़बड़ हो गया था तो मुझे पहले वो कंफर्म कर लेते हैं। च-, अ, मैं चेक करूँ क्या? ठीक है, I think it's fine. मैं चेक करूँ क्या? ठीक है, चलिए। सो, अ, आज जो है, अ, आज की क्लास में बच्चों मुझे जो है आप लोगों को गांधी जी का हरिजन मूवमेंट पढ़ाना था और गांधी जी और अंबेडकर जी का एक कंपैरिजन पढ़ाना था, वो क्लास लेनी थी। लेकिन आज मैं वो क्लास अभी नहीं ले रहा हूँ, क्लास कुछ और लूँगा अभी। आ, कल की सेशन के बाद मुझे ऐसा लगा कि उस सेशन ने आपको काफ़ी मदद की। आप, I hope आप लोगों को भी ऐसा लगा होगा, आप लोगों के कमेंट से भी मुझे ऐसा समझ में आया और आप लोगों के आंसर्स देखने के बाद भी मुझे ऐसा लग रहा था कि आ, कल जो हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को फेस करने का जो राउंड था उसने आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी बिल्ड किया और साथ ही साथ आप कहाँ चूक कर सकते हैं, कहाँ गलती कर सकते हैं, उस गलती के बारे में भी उसने आपको एहसास करवाया। तो आ, अगर हम देखें तो आ, मतलब वो आ, हर तरह से हेल्पफुल था, आपकी कमियों को दूर करने में भी हेल्पफुल था, प्लस आपके कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने में भी हेल्पफुल था कि आप कर भी पा रहे थे बहुत सारे क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस में आपने गलतियां भी की थी। आ, और मैंने 90% क्वेश्चंस जो थे कल के सेशन में मैंने आईएएस में आए हुए ही क्वेश्चंस डाले थे, 10% क्वेश्चंस मैंने पीसीएस के क्वेश्चंस डाले थे। तो कल जब हम कर रहे थे रात को क्वेश्चंस करते हुए हमें 11 बज गया था। अभी मेरे, मैंने जो आपके लिए क्वेश्चंस सेलेक्ट करे थे उसमें, अ, कुछ क्वेश्चंस रह गए थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं वो क्वेश्चंस भी आपको आज करा दूं पहले तो कुछ और डायमेंशंस आपकी ओपन हो जाएंगी। आपने जो पढ़ा है उसमें किस तरह के सवाल उन एरियाज में जो और एरियाज आपने पढ़े हैं कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं उसका आइडिया आपको लगेगा। प्लस आपको खुद को अपनी तैयारी को चेक करने का, अपनी पढ़ाई को चेक करने का भी मौका मिलेगा और जो कल हमने बेनिफिट उठाया था हम उसको कंटिन्यू कर सकेंगे। प्लस इन क्वेश्चंस में कुछ एरियाज ऐसे आ जाते हैं जो हमने नहीं पढ़ा, लेकिन वो क्वेश्चन के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाती है, यानी कि इसे हम बोलते हैं रिवर्स इंजीनियरिंग। तो एक तरह से रिवर्स इंजीनियरिंग करने का मौका जो है वो हमको मिल जाता है। तो ये भी एक मतलब इसका बेनिफिट है। तो अगर हम देखें आ, तो आ, मेरे ख्याल से जो बचे हुए क्वेश्चन है, मैं सोच रहा हूं आज पहले वो बचे हुए क्वेश्चंस भी आपसे करा दूं, थोड़ा टाइम बचेगा अगर तो फिर मैं आपको, आपने जो मेरे से अभी पास के जो हमारे लेक्चर्स थे उस पर जो आपकी कुछ क्वेरीज थी, आपने चैनल के कमेंट सेक्शन में जो अपने कुछ क्वेश्चंस कुछ बच्चों ने डाल रखे थे, उनमें से जितने क्वेश्चंस ले पाऊंगा आज वो क्वेश्चंस भी ले लेता हूं। तो इसको भी हम क्वेरी को सॉल्व करने वाला ही सेशन रख लेते हैं और कल फ्रेश तरीके से हम फिर जो है कल पढ़ाई करेंगे, हरिजन मूवमेंट को पढ़ेंगे, मतलब हम गांधी जी के हरिजन मूवमेंट को पढ़ेंगे और उसमें आगे बढ़ेंगे और उसके बाद जो समय बचेगा उसमें और आगे कुछ पढ़ेंगे। तो बेसिकली आज अभी बचे हुए क्वेश्चन, क्योंकि वो क्वेश्चंस रह ही जाएंगे जो मैंने आपके लिए निकाल रखे हैं, तो आज भी हम पहले क्वेश्चंस निपटा लेते हैं। अब ज्यादा नहीं बचे हैं, फिर भी 20 के आसपास क्वेश्चंस और बचे हुए हैं जो आईएएस में आपने जो जो चैप्टर्स पढ़ लिए उन चैप्टर से आईएएस में जो क्वेश्चन आए हैं उसमें भी 20 क्वेश्चंस और बच रहे हैं, वो क्वेश्चंस भी मैं आपको करा देता हूं। ठीक है, तो तैयार हो जाइए आज के सेशन के लिए। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं और वर्चुअल क्लास में चलते हैं और बचे हुए क्वेश्चंस को करना स्टार्ट करते हैं। तैयार हो जाइए अपना कलम लेकर के। चलिए, हम्म, तो आपके सामने एक क्वेश्चन है, the trade dispute act of 1929 provided for, the trade dispute act of 1929 provided for, 1929 के ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट में क्या था, मतलब मेजर क्या था, क्या व्यवस्था थी, किस चीज के लिए वो कानून लाया जा रहा था। 1929 का ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट, ठीक है, करिए, बताइए जरा, मैं ऑप्शंस पढ़ देता हूं। Number one, the participation of workers in the management of industries, उद्योगों के प्रबंधन में, उद्योगों के प्रबंधन में मजदूरों को सहभागिता प्रदान करने की व्यवस्था, उद्योगों के प्रबंधन में मजदूरों को सहभागिता प्रदान करने की व्यवस्था। नंबर दो, arbitrary powers to the management to quell industrial disputes, औद्योगिक विवादों को हल करने के लिए, औद्योगिक विवादों को हल करने के लिए प्रबंधन को मनमानी शक्तियां देना।
C, an intervention by the British court in the event of a trade dispute, an intervention by the British court in the event of the trade dispute, व्यापारिक विवादों में ब्रिटिश न्यायालय को हस्तक्षेप करने का अधिकार। और D, a system of tribunals and a ban on strikes, tribunals की व्यवस्था यानी कि न्यायाधिकरणों की व्यवस्था तथा हड़ताल पर प्रतिबंध लगाना। ये चार विकल्प हैं, चार ऑप्शंस हैं। ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट 1929 ने क्या किया था? अब बताइए अपना आंसर। दो लोगों का मेरे पास अभी सामने मुझे दिखा है आंसर, तो बी है, राजू कुमार का बी है, रिंकी कुमारी का बी है, बाकी सोनम सिंह का भी है, शिप्रा गर्ग ट्रिब्यूनल्स वाला आंसर यानी कि डी दे रही हैं, वीरेश राठी का सी है। चलिए आ रहे हैं आंसर सामने, ठीक है। मैं एक, एक मिनट तीस सेकंड और दे रहा हूं, जल्दी से मार्क करिए, फिर मैं बताता हूं, समझाता हूं उस क्वेश्चन को, क्योंकि ये एरिया वो है हमने पढ़ा भी है और नहीं भी पढ़ा है। ये 2017 में आया हुआ आईएएस का क्वेश्चन है, तो मुझे आपकी यहां से भी आपकी थोड़ी नॉलेज बढ़वानी थी, इसलिए ये क्वेश्चन मैंने चूज किया और डाला। जो बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन आए आईएएस में, स्ट्रेट पूछे गए हैं, वो क्वेश्चंस मैंने नहीं लिए हैं। सीधे सिंपल स्ट्रेट क्वेश्चंस भी बहुत हैं जो कि मैंने छोड़ दिए हैं, वो नहीं उठाए मैंने। कुछ लोगों का ए भी है। चलिए अब मैं अपना आंसर बताता हूं आप लोगों को। देखिए इसका आंसर जो होगा, आंसर होगा इसका डी, आंसर डी होगा। और डी आंसर क्यों है मैं समझाता हूं। देखिए याद करिएगा, ये ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट हमने कहां पढ़ा था, तो हमने जो है बेसिकली जब भगत सिंह ने संसद के अंदर बम डालने का प्रयास किया था और संसद में बम फेंका था, तो उस समय पर जो है दो बिल प्रस्तुत किए जा रहे थे। उनमें से एक बिल ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट 1929 का ही बिल था जिसको प्रस्तुत किया जा रहा था और जिसको प्रस्तुत करने से भगत सिंह रोक रहे थे। तो ये जो एक्ट था, और एक, एक और दूसरा था पब्लिक सेफ्टी बिल, तो दोनों को रोकने के लिए भगत सिंह ने बम डाला था, इसका इसका भी विरोध किया था, प्लस वो अपनी आवाज उठाना चाहते थे। अब कोई कानून अच्छा कानून है तो उसका विरोध भगत सिंह क्यों करेंगे, या उसका विरोध करने के लिए भगत सिंह क्यों जो है डालेंगे, आ, क्या कहते हैं, बम डालेंगे। तो अगर हम देखें पहला ऑप्शन तो होगा नहीं, ए तो होगा नहीं, क्योंकि ए तो एक अच्छा काम करवा रहा है। क्या करवा रहा है ए ऑप्शन? वो प्रबंधन में मजदूरों को भागीदारी देने की बात कर रहा है, मैनेजमेंट में मजदूरों को भागीदारी देने की बात कर रहा है, तो ए तो हो नहीं सकता। अब या तो बी हो सकता है क्योंकि बी में प्रबंधन को मनमानी शक्तियां दी गई हैं, या सी हो सकता है कि ब्रिटिश कोर्ट को इंटरवेन करने का, या डी हो सकता है। तो इसका आंसर डी है। इस ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट के अंदर ट्रिब्यूनल सिस्टम लाया गया था और उद्योगों के अंदर हड़ताल वगैरह पर प्रतिबंध लगाए गए थे, मजदूरों के द्वारा हड़ताल वगैरह पर प्रतिबंध लगाए गए थे। और उस समय भगत सिंह जो है वो मार्क्सवाद से प्रेरित थे, समाजवाद से प्रेरित थे और ये बेसिक राइट मानते थे हड़ताल करने का मजदूरों का अधिकार, तो उसको रोका जा रहा था जो कि उन्हें कभी भी स्वीकार्य नहीं था। तो डी ऑप्शन इसका सही है। एग्जाम के लिए अपने दिमाग में एक इंफॉर्मेशन भी ऐड कर लीजिए। ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट ट्रिब्यूनल्स के लिए लाया गया था और मजदूरों की स्ट्राइक्स को बैन करने के लिए, उनकी हड़ताल को बैन करने के लिए लाया जा रहा था, जिसको रोका गया था। ठीक है, तो इस तरीके से एक, एक ये एक और इंफॉर्मेशन हमें इस क्वेश्चन से ऐड हो जाती है। तो ये तो हमने पढ़ा था कि वो कौन-कौन से बिल थे जिन्हें रोका जा रहा था। मैंने ये बताया था कि दोनों बिल जो है अधिकारों का हनन कर रहे थे, पब्लिक सेफ्टी बिल भी और ट्रेड डिस्प्यूट बिल भी। इतनी बात मैंने तब बोली थी। अब उसने इसमें पर्टिकुलर पूछ लिया है, तो अधिकार कौन सा, हड़ताल के अधिकार को बैन किया जा रहा था। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर जाते हैं, तो इसका आंसर डी है। अगले क्वेश्चन पर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following, just a minute, पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन है, which of the following is are the principal features of the government of India act 1919। 1919 के भारत शासन अधिनियम के कौन से मुख्य लक्षण थे या कौन से मुख्य चरित्र थे या कौन सी मुख्य व्यवस्थाएं भारत शासन अधिनियम 1919 ने की थी, क्या-क्या किया था। ठीक है, number one, introduction of dyarchy in the executive government of the provinces. प्रांतों की सरकारों में, प्रांतों की कार्यपालिका में डायार्की की व्यवस्था की, द्वैध शासन की व्यवस्था की, एक ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है introduction of separate communal electorates for Muslims, मुसलमानों के लिए प्रथम, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था की शुरुआत की। Introduction of separate communal electorates for Muslims, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था प्रारंभ की। तीसरा, Devolution of legislative authority by the centre to the provinces, devolution of legislative authority by the centre to the provinces, केंद्र के द्वारा राज्यों को वैधानिक शक्ति दी जाना, केंद्र के द्वारा राज्यों को वैधानिक शक्ति दी का दिया जाना। ये तीन ऑप्शंस हैं। अब बताइए इसमें क्या आंसर होगा। बहुत सारे बच्चों का ऑप्शन आंसर आ रहा है सी, किसी का और भी है, किसी का ए है, ए है वन ओनली, सी है वन एंड थ्री, डी किसी का नहीं है, one two three, second option सब छोड़ रहे हैं। चलिए, आप लोगों को देख के मुझे ये बात में खुशी हुई कि आपने एटलीस्ट ए या सी में से ऑप्शन को चुना, ठीक बात है। इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन हाँ किसी ने भी डी ऑप्शन नहीं चुना, तो यानी कि दो, दूसरे को सब छोड़ रहे हैं। चलिए ये अच्छा किया आपने कि सेकंड छोड़ा, यह सेकंड छूटा जाएगा। सेकंड तो गलत है, क्यों गलत है? क्योंकि मुसलमानों को पृथक निर्वाचन की व्यवस्था जो है वो उस, उसको प्रारंभ किया था, उसका इंट्रोडक्शन हुआ था जो है 1909 के मॉर्ले मिंटो एक्ट से, 1909 के एक्ट से हुआ था, 1919 के एक्ट से नहीं हुआ था। हाँ, सेपरेट इलेक्टोरेट और कमिटीज को बढ़ाया गया था, लेकिन मुस्लिम्स को तो 1909 से ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया था, तो सेकंड ऑप्शन नहीं होगा। अब ऑप्शन वन होगा या थ्री होगा या दोनों होंगे। नाउ पहला है introduction of dyarchy in the executive government of the provinces. कल भी एक क्वेश्चन में हमने देखा था 1919 के एक्ट ने प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था यानी कि डायआर्की सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, तो ऑप्शन वन तो होगा ही होगा। अब बचा ऑप्शन थ्री। जरा उन नोट्स को दोबारा पढ़िएगा जो आपको मिले थे 1919 के एक्ट के समय। तो जब मिले थे तो उसमें यह भी व्यवस्था थी कि devolution of legislative authority by the centre to the provinces. मैंने आपको बताया था कि राज्यों को बहुत सारी शक्तियां दी गई और राज्यों को जो शक्तियां मिली वो शक्तियां दो भागों में बटी। अगर हम देखें तो केंद्र के द्वारा राज्यों को भी शक्तियां मिली, वैधानिक शक्तियां भी दी गई और राज्य को जो शक्तियां, एग्जीक्यूटिव शक्तियां मिली उनको दो भागों में बांटा, जिसको हमने डायआर्की बोला। तो डिवोल्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव अथॉरिटी भी हुई, केंद्र ने बहुत सारी शक्तियां राज्यों को भी दी, ये भी हुआ। और पहला तो हुआ ही कि राज्य की कार्यपालिका की एग्जीक्यूटिव की जो पावर्स थी वो दो में बटी, गवर्नर की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पास कुछ पावर्स रही और कुछ पावर्स जनता के द्वारा चुनी गई सरकार के पास गई। तो डायआर्की नंबर वन रहेगा, नंबर थ्री ऑप्शन भी रहेगा, नंबर थ्री भी रहेगा और आंसर होगा सी वन एंड थ्री, टू गलत है। ठीक है, ये 2012 में आईएएस का आया हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The Lahore session of Indian National Congress 1929 is very important in history because the Congress passed a resolution demanding complete independence. 1929 का लाहौर अधिवेशन, राष्ट्र कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री में। क्यों? क्योंकि number one, Congress pass a resolution demanding complete independence. Congress ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग का प्रस्ताव पारित किया, नंबर वन। दूसरा, the rift between the extremist and moderates was resolved in that session. गरमपंथियों और नरमपंथियों के बीच की जो खाई थी वो खाई इस अधिवेशन में समाप्त हो गई। नंबर तीन, a resolution was passed rejecting the two nation theory in that session. द्वि राष्ट्र सिद्धांत, टू नेशन थ्योरी का जो कंसेप्ट था, थ्योरी थी, वो, उसको इस सेशन में नकार दिया गया। टू नेशन थ्योरी के कंसेप्ट को इसमें नकार दिया गया। तो मैं देख रहा हूं ऑलमोस्ट सभी का आंसर ए आ रहा है। आप होशियार हो चुके हो, आंसर इसका ए ही होगा। ठीक है, देखिए अभी तक टू नेशन थ्योरी वाली बात सामने आई नहीं है, अभी हमने पढ़ी नहीं है। ये पाकिस्तान के निर्माण से जुड़ी हुई व्यवस्था थी, तो ये तो अभी हमने पढ़ी नहीं है, तो थ्री ऑप्शन तो है ही नहीं, उसकी कोई चर्चा नहीं थी। मॉडरेट तो हमारे 1918-19 तक आते आते खत्म हो लिए थे, 1920 तक ही खत्म हो गए थे। अब मॉडरेट्स की व्यवस्था बची नहीं थी, तो 1929 में आके मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट की कोई खाई पटी हो ऐसा कुछ नहीं था, सबके सब एक्सट्रीमिस्ट ही हो चुके थे, गांधीवादी हो चुके थे तो कांग्रेस के अंदर। तो सेकंड वाला भी ऑप्शन सही नहीं है, केवल पहला ऑप्शन इसमें सही है कि कम संपूर्ण स्वतंत्रता की मांग की। 2012 में ये आईएएस के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। Next question.
चलिए अगला क्वेश्चन है, the most effective contribution made by Dadabhai Naoroji to the cause of Indian national movement was that. भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया महत्वपूर्ण योगदान क्या-क्या है? एक है या एक से ज्यादा है? क्या महत्वपूर्ण योगदान है दादा भाई नौरोजी के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण योगदान क्या-क्या है? Number one, expose the economic exploitation of India by the British. Expose the economic exploitation of India by the British, यानी कि ब्रिटेन के द्वारा भारत के किए जा रहे आर्थिक शोषण को उन्होंने जो है सबके सामने लाए, वो उसको एक्सपोज किया। Number two, interpreted the ancient Indian text and restored the self confidence of Indians. उन्होंने भारत के पुरातन साहित्य को आ, के मतलब दुनिया को बताए, भारतीयों को बताए और भारतीयों के अंदर आत्मविश्वास भरा। नंबर तीन, stress the need for eradication of all the social evils before anything else. कोई भी काम करने से पहले समाज के संपूर्ण, भारत के संपूर्ण सामाजिक बुराइयों को दूर करने की ठानी कि हम और कोई काम बाद में करेंगे, पहले भारत की सामाजिक बुराइयों को दूर करेंगे। ये तीन में से दादा भाई नौरोजी का योगदान, महत्वपूर्ण योगदान किन-किन बातों में देखा जाता है। अब देखिए इसमें कुछ बच्चों का ऑप्शन आ रहा है डी, यानी कि वो तीनों सही मान रहे हैं, और कुछ बच्चों का आंसर आ रहा है ए, यानी कि वो केवल पहले को सही मान रहे हैं। मेरे हिसाब से इसमें आंसर होना चाहिए ए, वन ओनली। मैं लॉजिक बताता हूं, लॉजिक लगाइए बच्चों, सारी बातें अच्छी हैं लेकिन फिर भी लॉजिक लगाना पड़ेगा। क्यों? देखिए, पहला तो आपको क्लियर ही पता है ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, तो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी ही दादा भाई नौरोजी ने दी, तो दादा भाई नौरोजी फर्स्ट के लिए तो पॉपुलर है ही। अब अगर हम सेकंड की बात करें तो दादा भाई नौरोजी है मॉडरेट, और एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट को, भारत के पुरातन साहित्य को और भारत की पुरातन कल्चर को रिस्टोर करने की जो इच्छा थी, ख्वाहिश थी, वो एक्सट्रीमिस्ट की थी, ना कि मॉडरेट्स ने उस पर स्ट्रेस दिया। उस पर स्ट्रेस देने वाले थे बाल गंगाधर तिलक, संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, अरविंदो घोष, विपिन चंद्र पॉल, इन सब ने इस पर ध्यान दिया।
और ये लोग जो है आ, मतलब बंकिम चंद्र से काफी प्रेरित थे, आ, स्वामी विवेकानंद से काफी प्रेरित थे, और इन लोगों ने अपनी एंशिएंट कल्चर को रिस्टोर करने की बात की। मॉडरेट्स पर तो वो ये आरोप लगाते थे कि तुम अंग्रेजी कल्चर से प्रभावित हो रहे हो, तो इसलिए सेकंड ऑप्शन नहीं होगा। अब जैसे ही अब सेकंड ऑप्शन तो नहीं होगा, क्या थर्ड होगा? वन और थ्री सी हो सकता है। थर्ड ऑप्शन को देखते हैं, stress the need for eradication of all the social evils before anything else. कोई भी काम करने से पहले, अब कुछ भी करने से पहले सबसे पहले सामाजिक सुधार करना होगा, समाज की बुराइयों को हटाना होगा। उन्होंने ऐसा किया। ऐसा तो नहीं है कि दादा भाई नौरोजी ने समाज सुधार के काम नहीं किए, लेकिन उन्होंने ये, अगर हम, उन्होंने रहनुमाई मजदायन सभा का निर्माण किया। मैं जब सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट पढ़ाऊंगा तो मैं रहनुमाई मजदायन सभा जो है वो पढ़ाऊंगा, और उन्होंने उसका निर्माण किया था, लेकिन और फिफ्टीज में ही कर दिया था उन्होंने इसका निर्माण, लेकिन वो राष्ट्रीय आंदोलन से एक अलग व्यवस्था उनकी थी, वो पारसी धर्म सुधार की कोशिश उन्होंने की थी। लेकिन अगर हम देखें तो मॉडरेट्स किस लिए जाने जाते हैं, हमने क्वेश्चन पर बात की थी जब हमने लंबा डिस्कशन किया था फर्स्ट सेकंड थर्ड शुरुआत के लेक्चर में, कि कांग्रेस ने अपने शुरुआती दिनों में, जब मैंने मेरा वीडियोस के शुरुआती लेक्चर देखिएगा, मेरा इस सीरीज जो मैं ये चला रहा हूं, इस सीरीज के लेक्चर वीडियो नंबर टू या वीडियो नंबर थ्री देखिएगा, थ्री या फोर, तो उसमें आपके सामने आ जाएगा कि क्यों कांग्रेस ने शुरुआत में, मैंने इस प्रश्न पर डिस्कशन किया है उस वीडियो के अंदर, कि क्यों कांग्रेस ने शुरुआत में जो है सामाजिक धार्मिक सुधार के मुद्दों से अपने आप को दूर रखा, सामाजिक सुधार के मुद्दे नहीं उठाए। तो मॉडरेट शुरुआत में कांग्रेस को चला रहे थे, उन्होंने जानबूझ करके शुरुआत में सामाजिक सुधार के मुद्दों से अपनी दूरी बना करके रखी, क्योंकि सामाजिक धार्मिक सुधार के मुद्दे कंट्रोवर्सी पैदा करते, विवाद पैदा करते, और कांग्रेस शुरुआती दिनों में किसी विवाद में उलझना नहीं चाहती थी, क्योंकि उसे अपनी मेंबरशिप बढ़ानी थी, वो अपने अपने आप को मैच्योर करना था संगठन को, वो शुरुआत में ही किसी विवाद में फंसना नहीं चाहती थी। तो दादा भाई नौरोजी जैसे नेताओं ने सामाजिक सुधार, ये कहना कि सारे काम छोड़ के पहले सामाजिक सुधार होना चाहिए, तो गांधी ने किया था। अब गांधी जब हरिजन मूवमेंट में आएंगे तो गांधी कहेंगे कि आजादी वेट कर सकती है, लेकिन हरिजनों के अधिकार वेट नहीं कर सकते। लेकिन शुरुआत की कांग्रेस ने तो अपने आप को सामाजिक सुधार के आंदोलन से जो है आ, ये किया था। कुछ लोग कह रहे हैं कि बहुत से बच्चे गूगल भी करते होंगे, आंसर देते समय। कोई बात नहीं, आप बहुत से बच्चों की चिंता ना करें, आप अपना अच्छे से देना, अपना सही से दें। मैं कौन सा आपको आईएएस की नौकरी दे रहा हूं, यहां से ये एग्जाम आज का पास करके कौन सा जॉब मिल जाएगी, सब आप, ये सेल्फ टेस्ट का मौका है। अगर कोई गूगल करके आंसर करता होगा, अगर आपको ऐसा लगता भी है, मुझे उम्मीद नहीं है, यहाँ हर कोई अपने आप को टेस्ट कर रहा है, सबको एग्जाम पास करना है, तो वो अपना एक टेस्ट का मौका ही तो खो रहा है। तो टेंशन मत लीजिए, कोई बात नहीं, उसकी टेंशन मत लीजिए, अपनी, अपने आप आप सही से देते रहिए बस। यहाँ सबका सेल्फ टेस्ट है, मैं तो देख भी नहीं रहा ना कोई कोई कैसे कर रहा है, फर्क भी नहीं पड़ेगा उससे। चलिए, मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी कि मैंने इस बात को पढ़ाया था कंसेप्चुअल कि शुरुआत में कांग्रेस ने जो है, शुरुआत में कांग्रेस ने आ, अपने आप को सामाजिक सुधार से दूर रखा, इसलिए थर्ड ऑप्शन एप्लीकेबल नहीं है। इस तरह की लाइनें गांधी ने अब बोली हैं कि हरिजनों के अधिकार पर हमें पहले बात करनी होगी, बाद में हमको जो है आजादी की बात करनी होगी। गांधी वहां तक बात कह देते हैं अब हरिजन आंदोलन के दौरान, लेकिन शुरुआती कांग्रेस ने इससे दूरी बनाकर रखी। तो मैं थर्ड ऑप्शन के साथ भी इसलिए नहीं जा पाऊंगा, तो आंसर इसका होगा फर्स्ट। ठीक है, ये होगा फर्स्ट आंसर होगा। और ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसमें गूगल भी इतनी जल्दी नहीं हो सकता क्योंकि फैक्ट तो कोई है ही नहीं ना, समझ पर आधारित क्वेश्चन है, तो इतनी जल्दी गूगल भी नहीं हो पाएगा इसका आंसर, दिमाग चलाना पड़ेगा। मैंने पहले ही आपसे कहा था आईएएस के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, आईएएस के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो है आपको आ, मतलब कंसेप्चुअल स्टडी करनी पड़ेगी। एक बात और मुझे कहनी है बच्चों, आप लोग चैट बॉक्स का इस्तेमाल एक दूसरे पर कमेंट करने के लिए ना करें तो बेहतर होगा। मैं इस चैट को बंद करवा दूंगा, वरना मेरे एक बटन दबाना चैट बंद हो जाएगी। ये इसलिए रखा है जिससे कि मैं आपके आंसर देख सकूं, या आप लोगों को आपस में एक दूसरे से बात करना या एक दूसरे के ऊपर कमेंट वगैरह करने की जरूरत नहीं है। कृपया करके चैट बॉक्स में एक दूसरे के आगे अपनी श्रेष्ठता ना दिखाएं, क्योंकि आ, उससे आपको कुछ हासिल नहीं होना। ठीक है, सब यही है, अभी अभी किसी का कुछ सिलेक्शन नहीं हुआ है। प्लीज सिर्फ मुझे दिखाने के लिए इस चैट बॉक्स का यूज करें, वरना फिर से एक दूसरे पे आवाज उठती है। चलिए नाउ नेक्स्ट जो है आगे बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। Next question, Mahatma Gandhi undertook fast unto death in 1932 mainly because. Mahatma Gandhi ने 1932 में जो आमरण अनशन किया था वो किस लिए किया था? ये बहुत सिंपल है आपके लिए क्वेश्चन, 2012 में आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है। A round table conference failed to satisfy Indian political aspirations, यानी कि इसलिए किया था क्योंकि round table conference भारतीयों की इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाई थी। B Congress and Muslim League had differences of opinion, Congress और मुस्लिम लीग में जो है बात नहीं बन पाई थी या उनमें अंतर था, झगड़े थे, उसके कारण गांधी जी ने 1932 में आमरण अनशन किया था। C Ramsay MacDonald announce the communal award, Ramsay MacDonald ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी। और D none of the statement A B and C given above is correct in this context. तो ये सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा सी, आंसर होगा सी, पूना पैक्ट। रैमजे मैकडोनाल्ड ने जब घोषणा की थी सांप्रदायिक पुरस्कार की और एससी कम्युनिटी को, डिप्रेस क्लास सोसाइटी को सेपरेट इलेक्टोरेट की घोषणा रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी, इसी बात का विरोध करने के लिए और इस बात को पीछे लेने के लिए गांधी जी ने आमरण अनशन किया था पूना में, जब वो जेल में बंद थे, यरवदा जेल में, तो वहां पूना में जो है उन्होंने ये अनशन किया था। उसके बाद Poona Samjhauta हुआ था। तो आंसर इसका होगा सी। ठीक है, कुछ बच्चों ने डी भी लगाया है, वो ध्यान नहीं दे रहे, उसने पूना पैक्ट ना बोल करके रैमजे मैकडोनाल्ड का अनाउंसमेंट बोल दिया है, बस यही ध्यान रखिएगा। ठीक है, वो थोड़ा सा ट्विस्ट तो करेगा क्वेश्चन को, तो सावधानी से क्वेश्चन को करिए। Next question, question next question करते हैं। With reference to the period of Indian freedom struggle, which of the following was were recommended by the Nehru report? With reference to the period of Indian freedom struggle, which of the following was were recommended by the Nehru report? Uh, अब देखिए यहां पर सीधे रिपोर्ट से सवाल आ गया है, इसीलिए हमने रिपोर्ट को अच्छे से डिटेल में पढ़ा था। मैंने कहा था आईएएस के अंदर क्वेश्चन रिपोर्ट के अंदर से भी आएंगे और पीसीएस में भी, अब तो वो आईएएस के ट्रेंड को पकड़ चुका है पिछले दो साल से, तो उसमें भी अब इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, इसलिए हमने रिपोर्ट वगैरह पर एक एक क्लास दी थी। तो नेहरू रिपोर्ट से पूछा इसमें क्या क्या पॉइंट होंगे। Number one, complete independence for India. Nehru report में क्या क्या मुद्दे होंगे? Number one, complete independence for India, एक पॉइंट। दूसरा, joint electorates for reservation of seats for minorities, यानी कि भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता की मांग थी इसमें। दूसरा था अल्पसंख्यकों के लिए संयुक्त निर्वाचन और आरक्षण की व्यवस्था थी, संयुक्त निर्वाचन और आरक्षण की व्यवस्था थी, joint electorate for reservation of seats for minorities. और तीसरा provision of fundamental rights for the people of India in the constitution, Bharat के संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों की व्यवस्था। 2011 में आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है। आप सारे सवाल बना सकते हो, मैंने इतने डेप्थ से पढ़ाया है आपको। अगर आप कंसेप्चुअल स्टडी और हमने जो की है वो करें तो सारे सवाल बन रहे हैं। जो केवल फैक्ट रटेगा वो इस तरह के सवाल नहीं कर पाएगा। तो अगर आप इसमें देखें तो आंसर आ रहे हैं बच्चों के बी, बी, सी भी आ रहा है, वन एंड थ्री, अच्छा कुछ का सी आ रहा है, कुछ का बी आ रहा है। नेहरू रिपोर्ट को रिवाइज जरूर करिएगा बच्चों, आपके जो आंसर गलत आ रहे हैं उन एरियाज को जाकर के नोट से प्लीज रिवाइज जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए मैं बता देता हूं इसका आंसर। अब हम फिर से एनालाइज करते हैं इसको। देखिए, complete independence फॉर इंडिया के लिए मांगी नहीं थी नेहरू रिपोर्ट ने। अगर नेहरू रिपोर्ट में complete independence मांगी जाती तो फिर जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस जैसे नेता विरोध क्यों करते नेहरू रिपोर्ट का? नेहरू रिपोर्ट ने डोमिनियन स्टेटस मांगा था, ना कि complete independence मांगी थी। तो पहला पॉइंट तो है ही नहीं, तो फर्स्ट तो होगा ही नहीं। इसी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है वैसे बच्चों, क्योंकि फर्स्ट होगा नहीं, complete independence फॉर इंडिया मांगी नहीं नेहरू रिपोर्ट ने। ए में भी वन है, सी में भी वन है और डी में भी वन है। आंसर वैसे ही बी बचा, ठीक है, तो आंसर तो वैसे ही बी हो गया, ठीक है। अब जनरली अब अगर हम देखें वैसे ही सीधे बी बन जाता। बी क्या है? Joint electorate. Yes, Nehru report ने सेपरेट इलेक्टोरेट को खारिज किया था। तो नेहरू रिपोर्ट ने क्योंकि सेपरेट इलेक्टोरेट को खारिज किया था, उसने जॉइंट इलेक्टोरेट की बात की थी, रिजर्वेशन देने की बात की थी माइनॉरिटीज को, बट जॉइंट इलेक्टोरेट से, ना कि सेपरेट इलेक्टोरेट से। तो सेकंड ऑप्शन ठीक है, वैसे भी ठीक है। अब तो हमें एलिमिनेशन राउंड से समझ में आ गया है, तो वैसे भी ठीक है। तीसरा है provision of fundamental rights for the people of India in the constitution. Nehru report में मौलिक अधिकारों की बात की गई थी और याद करिएगा 19 मौलिक अधिकारों की बात की गई थी, तो मौलिक अधिकारों की भी बात की गई थी, तो सेकंड ऑप्शन भी होगा और थर्ड ऑप्शन भी होगा, तो आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, चलें, तो क्वेश्चन टफ नहीं है, जितना आपने पढ़ा है उसी से हो जाएंगे, बस उसको यूज करना है। जितनी जो कहानियां सुनाई है, जो मैंने आपको लंबे लंबे लेक्चर्स दिए हैं, उन लेक्चर्स में से क्वेश्चंस निकलेंगे, उनके आंसर्स निकलेंगे, क्योंकि वो कंसेप्ट बिल्डिंग की जो क्लासेस हैं उनको रिवाइज करिए, वीडियोस रिवाइज करिए। अगर जिनके गलत हो रहे ना, उन वीडियोस को दोबारा देखिए, दोबारा देखेंगे पक्का हो जाएगा, क्योंकि इस बार आपके दिमाग में क्वेश्चन भी है, आपने रिवाइज किया, वो चीजें आपके सामने आती जाएंगी, दिमाग में फिट हो जाएंगे। तो दोबारा उन वीडियोस को देखिए, वीडियोस तो चैनल पे अवेलेबल है, ऐसा तो नहीं है मैंने हटा दी है, तो आप उन्हें देखिए, आपको अभी तो रिवीजन करने का भी मौका मिल रहा है, पर इसको सॉलिड करिए, जहां गलती कर रहे हैं सॉलिड करिए, यही मौका है। चलिए next question, what was the reason for Mahatma Gandhi to organize What was the reason for Mahatma Gandhi to organize a satyagraha on behalf of the peasants of Kheda? What was the reason for Mahatma Gandhi to organize a satyagraha on behalf of the peasants of Kheda? Uh, Kheda के किसानों के लिए सत्याग्रह आयोजित करने का महात्मा गांधी का क्या कारण था? महात्मा गांधी ने खेड़ा के किसानों के लिए सत्याग्रह क्यों आयोजित किया या क्यों सत्याग्रह किया, क्या कारण था? Number one, the administration did not suspend the land revenue collection in spite of a drought. सूखा होने के बावजूद भी प्रशासन ने जो लगान था उसको माफ नहीं किया था या लगान की वसूली को टाला नहीं था, एक चीज। दूसरा, the administration propose to introduce permanent settlement in Gujarat. प्रशासन ने गुजरात में स्थायी बंदोबस्त को ला, लागू करने की पहल की थी। किस बात का विरोध किया गया था? ऑप्शन है A one only, B two only, C दोनों और D neither one not two. ठीक है, तो ज्यादातर बच्चे ए आंसर कर रहे हैं। इसका आंसर ए ही होगा, वन ओनली। अब क्यों होगा वन ओनली? देखिए, मैंने जब आपको ये खेड़ा सत्याग्रह पढ़ाया तो कहीं ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती थी, गुजरात में परमानेंट सेटलमेंट करना और उसका विरोध करना, तो ऐसा कुछ मैंने आपको क्लास में नहीं बताया था। इस स्टोरी के में कहीं भी गुजरात में परमानेंट सेटलमेंट जैसा कोई इशू नहीं था। इशू पहला वाला हमने पढ़ा था कि गुजरात में जो है सूखा पड़ा था और उस वजह से किसानों को लगान देने में समस्या हो रही थी, लेकिन अंग्रेज लगान की वसूली को टाल नहीं रहे थे, इसलिए जो है फिर और लगान में कोई कमी नहीं कर रहे थे, इसलिए गांधी जी ने सत्याग्रह किया था। तो इसका आंसर केवल वन होगा, वन ओनली। नाउ अगला क्वेश्चन।
Four resolutions were passed. Four resolutions were passed at the famous, four resolutions were passed at the famous Calcutta session of Indian National Congress in 1906. Four resolutions were passed at the famous Cal- Calcutta session of Indian National Congress in 1906. The question of either retention or of rejection of these four resolutions became the cause of a split in the Congress at the next Congress session held in Surat in 1907. Which one of the following was not one of those resolutions? वो कह रहे हैं कि 1906 में कांग्रेस के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के कलकत्ता सेशन के अंदर चार प्रस्ताव आए थे, जिन चार प्रस्तावों को में समस्या थी या विवाद था और वो पूरा नहीं हो रहा था, उन चार प्रस्तावों में से कौन सा ऐसा प्रस्ताव है, उन प्रस्तावों पर 1907 में विवाद हुआ था क्योंकि वो प्रस्ताव पारित नहीं हो रहे थे, तो उन प्रस्ताव पर विवाद हुआ था 1907 में। तो जो चार प्रस्ताव आए थे ए बी सी डी में से कौन सा वो है जो कि उन चार प्रस्ताव का हिस्सा नहीं है? ए बी सी डी में से कौन सा है जो कि उन चार प्रस्तावों में से नहीं है बेसिकली। तो बेसिकली अगर आप देखो तो इसका हाँ आंसर बच्चे लिख ही रहे हैं। चलिए, किसी का आंसर सी है, किसी का आंसर ए है। देखिए आंसर तो इसका होगा ए, ठीक है, आंसर होगा ए। जो चार प्रस्ताव थे उनमें बॉयकॉट भी था, नेशनल एजुकेशन भी था, स्वदेशी भी था। नेशनल एजुकेशन उसका हिस्सा था, उन चार प्रस्तावों में नेशनल एजुकेशन उसका हिस्सा था, बॉयकॉट भी इसका हिस्सा था और जो है स्वदेशी भी उसका हिस्सा था, वो सब थे। तो आ, लेकिन annulment of partition of Bengal नहीं था। यहां पर एक चीज और समझिए, यानी कि देखिए एक था स्वराज, एक था स्वदेशी, एक था बहिष्कार और एक था राष्ट्रीय शिक्षा। तो नेशनल एजुकेशन हो गया राष्ट्रीय शिक्षा, बहिष्कार हो गया बॉयकॉट, स्वदेशी हो गया और स्वराज हो गया। तो स्वदेशी यहां दिया हुआ है, नेशनल एजुकेशन दिया हुआ है, बॉयकॉट दिया हुआ है, स्वराज था चौथा। इन्होंने लिखा है बंगाल के पार्टीशन को खत्म करना। तो जो है ये था annulment of partition of Bengal, Bengal के विभाजन को खत्म करना, ये नहीं था उन चार प्रस्तावों में जो ये गर्मपंथियों के द्वारा प्रस्ताव आए थे। 1906 में कांग्रेस का विभाजन इसलिए टला था क्योंकि गर्मपंथियों ने ये जो चार प्रस्ताव दिए थे कि स्वराज, स्वदेशी, बहिष्कार और राष्ट्रीय शिक्षा, इसको एक्सेप्ट कर लिया जाए, तो तब तो वो कर लिया गया था। लेकिन मैंने आपको तब कंसेप्ट में पढ़ाया था कि उनको परिभाषित नहीं होने दिया था, उनको डिफाइन नहीं होने दिया था, क्योंकि जो मॉडरेट्स थे उनकी स्वराज की परिभाषा कुछ और थी और जो आ, आ, हमारे गर्मपंथी थे उनके हिसाब से स्वराज की परिभाषा और थी। तो दोनों की तरफ से स्वराज की परिभाषाएं अलग-अलग थीं, इसलिए जो है उसको डिफाइन नहीं किया था। और 1907 में आते आते इन चारों प्रस्तावों को एक तरह से ठंडे बस्ते में डालने का काम मॉडरेट्स ने किया, क्योंकि 1906 से ही मॉडरेट्स की बातचीत मॉर्ले वो मिंटो के साथ चलनी शुरू हो गई थी संवैधानिक सुधारों की, तो वो बहिष्कार वगैरह के साथ अब नहीं खड़े हो सकते थे। और इसीलिए 1907 में गर्मपंथी और भड़के और गर्मपंथियों को लगा कि हमारे ये प्रस्ताव तभी लागू होंगे जब अध्यक्ष हमारा होगा, इसलिए उन्होंने अपना अध्यक्ष बनाने की पुरजोर कोशिश की और उसी प्रोसेस में वो सूरत स्प्लिट हुआ। तो वो चार प्रस्ताव मैंने आपको बताए थे, उन्हीं चार में annulment of partition of Bengal उन चार, वैसे था मुद्दा स्वदेशी का, लेकिन उन चार प्रस्ताव में नहीं था। चौथा था स्वराज, ठीक है, उसको ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर ए होगा। चलिए इस क्वेश्चन को देखिएगा। With reference to Simon Commission, with reference to Simon Commission's recommendations, uh, दिख रहा है क्या साफ या थोड़ा और बड़ा करूं? With reference to Simon Commission's recommendations, which one of the following statement is correct? Simon, अब देखिए फिर रिपोर्ट से क्वेश्चन है, हमने साइमन आयोग की रिपोर्ट पढ़ी थी, तो साइमन आयोग की रिपोर्ट अब हमारे काम आएगी। अब देखिए साइमन आयोग, आईएएस ने साइमन आयोग की रिपोर्ट में से क्वेश्चन दिया। अब अब तो दिख रहा होगा बच्चों, अभी भी लोग कह रहे हैं नहीं दिख रहा, अब तो दिख रहा है। मोबाइल को हॉरिजॉन्टली पकड़ो, वर्टिकली मत पकड़ो तो दिख जाएगा, आई थिंक सो। ठीक है, मैं बोल ही रहा हूं। तो with reference to Simon Commission's recommendations, which one of the following statement is correct? Simon आयोग की अनुशंसाओं के हिसाब से कौन सा स्टेटमेंट सही, यानी साइमन आयोग ने इनमें से कौन सी रिकमेंडेशन की है? नंबर वन ए है, it recommended the replacement of dyarchy with the responsible government in the provinces. इसने प्रांत, इसने डायआर्की को हटा, प्रांतों में डायआर्की हटा के वहां पर अकाउंटेबल गवर्नमेंट लाने की वकालत की, उसका समर्थन किया। Number two B, it propose the setting up of inter provincial council under the home department. गृह विभाग के नीचे अंतर्गत इसने अंतर प्रांतीय परिषद बनाने को कहा। C, it suggested the abolition of bicameral legislature at the centre. इसने केंद्र में बाईकैमरल लेजिस्लेचर यानी कि द्विसदनीय व्यवस्था खत्म करने की बात की। और नंबर चार D, it recommended the creation of Indian Police Service with the provision for increased pay and allowances for British recruits as compared to Indian recruits. D भी गलत ही है, पहला ऑप्शन इसके अंदर ठीक है। आप सबका आंसर ए आ रहा है। इसने कहा था कि डायआर्की को क्योंकि संतुष्ट करना था, हम लोग स्वराज की मांग कर रहे थे, तो इसने प्रांतों में ही डायआर्की को हटा करके accountable government, complete accountable government, पूरी तरह से रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट लाने का मॉडल दिया। लेकिन केंद्र में इसने ना तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की बात कही और ना ही डायआर्की की बात कही। तो केंद्र में ना तो इसने डायआर्की और ना ही अकाउंटेबल गवर्नमेंट की बात की, बट प्रोविंसेस में साइमन कमीशन ने डायआर्की को हटा करके अकाउंटेबल गवर्नमेंट को लाने की बात कही। तो आंसर होगा ए। जस्ट अ मिनट, आंसर होगा ए। 2010 का आईएएस का क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन।
In the context of Indian freedom struggle, 16th October 1905 is well known. 16th of October 1905 is well known for भारतीय स्वाधीनता संघर्ष में 16 अक्टूबर 1905 किस लिए जाना जाता है? Number one, the formal proclamation of Swadeshi movement was made in Calcutta Town Hall. Calcutta Town Hall में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई, औपचारिक घोषणा, स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा की गई कलकत्ता के टाउन हॉल में। B, partition of Bengal took effect, Bengal partition of Bengal हुआ। C, Dada Bhai Naoroji declared that the goal of Indian National Congress was Swaraj. और D, Lokmanya Tilak started Swadeshi movement in Poona. अब देखिए इसमें कंफ्यूजन बच्चों को दो ऑप्शन में हो सकता है बस, एक ऑप्शन ए में और एक ऑप्शन बी में। मैंने बताया था कि स्वदेशी आंदोलन में दो तीन डेट्स इंपॉर्टेंट है। एक, कब फैसला लिया गया कर्जन के द्वारा, दूसरा कब फैसले को लागू किया गया, और तीसरी डेट की कब स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया। तो कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी मूवमेंट जो है 7 अगस्त को शुरू किया गया था, ठीक है। जबकि जो 16 अक्टूबर है, 16 अक्टूबर को जो डेट डिसाइड की गई थी, 16 अक्टूबर डेट जो डिसाइड की गई थी, वो डेट डिसाइड की गई थी पार्टीशन ऑफ बंगाल को लागू करने की। तो इसका आंसर होगा बी। ये सिंपल फैक्चुअल क्वेश्चन है, लेकिन ध्यान रखना है, कंफ्यूजन होगा। तो ए और बी ही मैं देख रहा हूं आंसर में आ रहे हैं बच्चों के, क्योंकि यहां कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ता हूं। Next question, who founded the Ahmedabad Textile Labour Association? Who founded the Ahmedabad Textile Labour Association? Ahmedabad textile मजदूर संघ का निर्माण किसने किया? A Mahatma Gandhi, B Sardar Patel, C N M Joshi, D J B Kripalani. अभी आसान क्वेश्चन है, देखो भाई पढ़ा हुआ है आपका, आसान क्वेश्चन है। यह आंसर होगा इसका ए महात्मा गांधी। याद करिएगा, अहमदाबाद मिल हड़ताल जब उन्होंने की थी, उसी के बाद फिर अभी भी कुछ लोगों ने सी लगाया है, गलती से शायद लग गया हो, किसी ने डी जेबी कृपलानी भी लगा रखा है, लेकिन आंसर ए होगा। अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन जो है गांधी जी ने बनवाई थी, महात्मा गांधी ने जब जो है आ, उन्होंने अहमदाबाद हड़ताल की थी, हड़ताल के बाद बनवाई थी। और मैंने बताया था कि उस समय की शायद संभवतः ये एशिया की सबसे बड़ी आ, एक लेबर एसोसिएशन बनी थी। तो आंसर ए होगा। Next question, during the Indian freedom struggle why did Rowlatt Act arouse popular uh, indignation? During the Indian freedom struggle, why did Rowlatt Act arouse popular indignation? A, it curtailed the freedom of religion. B, it suppressed the Indian traditional education. C, it authorized the government to imprison people without trial. D, it curbed the trade union activities. वो ये कह रहे हैं कि रॉलेट अधिनियम ने भारतीयों के अंदर भारतीयकरण क्यों पैदा किया या भारतीयता क्यों पैदा की? तो इसका आंसर वो पूछ रहे हैं कि यानी कि रॉलेट एक्ट ने ऐसा क्या किया कि भारतीय भड़के, बस सीधी सी बात है। तो कारण था, क्या उसने धर्म, धार्मिक स्वतंत्रता छीनी? नहीं। क्या उसने इंडियन ट्रेडिशनल एजुकेशन को दबाया? नहीं, इसलिए वो आया ही नहीं था। तो इसका आंसर सिंपल है, सी इसका आंसर होगा। It authorize the government to imprison people without trial, बिना मुकदमा चलाए लोगों को गिरफ्तार करने का अधिकार दिया जाए। दो हज़ार नौ, 2009 के आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए ये क्वेश्चन सिर्फ मैंने इसलिए डाला है कि आपको इस एंगल से तैयारी रखनी है। जो जो मेजर इवेंट हुए हैं उन मेजर इवेंट के समय भारत का वॉइसरॉय कौन था, उस समय ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन था और ब्रिटेन के अंदर सेक्रेटरी कौन था, ये तीन नाम याद रख लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि उस दौर में वॉइसरॉय कौन था। जैसे 2008 का एक क्वेश्चन है कि जब रॉलेट एक्ट पास हुआ उस समय पर भारत का वॉइसरॉय कौन था। मैंने आपसे उस दिन क्लास में भी अभी बोला था कि जैसे ये क्वेश्चन आया था कि जब गांधी जी round table conference में गए तो तब जो है भारत का वॉइसरॉय कौन था, तो इरविन को लेके कंफ्यूजन होता है, लेकिन इरविन हट चुके थे। मैंने आपको बताया था कि इरविन जो है तब तक हट चुके थे और इरविन जो है, लेकिन जो पैक्ट हुआ था वो गांधी जी इरविन के बीच में हुआ था, पर उसके बाद इरविन हट गए थे। तो इस तरह के सवाल आते रहते हैं, कोई भी मेजर घटना घटी उस समय भारत का वॉइसरॉय कौन था, तो यहां पर तो आंसर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड।
Lord Chelmsford, Montagu Chelmsford उसी साल 2019 का ही मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड है और 2019 का ही रॉलेट एक्ट है। Rowlatt Act Montagu Chelmsford reform से ठीक थोड़ा पहले आया है, सेम ईयर में दोनों आए हैं, तो आंसर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड। चलिए आप सभी का सही है ये आंसर, बट मुझे वो बताना था आपको कि ध्यान रखिए बाकी भी मेजर इवेंट्स के समय के वॉइसरॉयज याद रखिए। हालांकि मैं अभी एक क्लास आगे जाकर के जब जब क्लासेस ओवर हो, सारा स्टोरी हो जाएगी कवर, उसके बाद में एक क्लास, एक या दो या तीन क्लास होंगी वॉइसरॉयज की क्लास, कि किस वॉइसरॉय के कार्यकाल में क्या-क्या महत्वपूर्ण काम हुए, वो एक क्लास में लूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, who gave a systematic critique of the moderate politics of the Indian National Congress in a series of articles entitled New Lamps for Old. New Lamps for Old नाम से किसने लेखों की एक श्रृंखला लिखी और नरमपंथियों की आलोचना की? A Aurobindo Ghosh, B R C Dutt, C Syed Ahmad Khan और डी वी राघवाचारी। मैंने आप लोगों को वैसे ये बता रखा है, ये फैक्ट तो बहुत ही कॉमन और सिंपल सा फैक्ट है। 2008 में ये क्वेश्चन आया है। क्या होगा answer? New lamps for old किसने लिखी? ये बहुत पॉपुलर बुक है, ये सीरीज है, और ये लिखी थी न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड लिखी थी अरबिंदो घोष ने। अरबिंदो घोष इसके लिए जाने जाते हैं। नहीं पता किसी को कोई बात नहीं, याद कर लो। नरमपंथियों की आलोचना की है इसके अंदर। बुक का नाम है न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड, लिखी अरबिंदो घोष ने। इसमें उनके बहुत सारे आर्टिकल्स का कलेक्शन है इस नाम से, new lamps for old, Aurobindo Ghosh. Answer होगा अरबिंदो घोष। आरसी दत्त ने लिखी है economic history of India. RC Dutt जाने जाते हैं आ, उसके लिए क्या कहते हैं, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी से जुड़े हुए हैं। आंसर ए होगा। Next question, consider the following statements. In the first round table conference, Doctor Ambedkar demanded separate electorate for the depressed classes. एक ऑप्शन। दूसरा है in the Poona, in the Poona act, ये एक्ट छपा हुआ है, पैक्ट होगा, ये पूना पैक्ट होगा।
पूना पैक्ट होगा। In the Poona Pact special provisions for representation of the depressed people in the local bodies and civil services were made. In the Poona Pact, special provisions for representation of the depressed people in the local bodies and civil services were made. Number 3, the Indian National Congress did not take part in the third round table conference. अब वो पूछ रहे हैं कि कौन-कौन से स्टेटमेंट ठीक हैं। पहला स्टेटमेंट ये है कि पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में अंबेडकर जी ने, अ, वंचित वर्ग के लिए, डिप्रेस क्लास के लिए, अ, प्रताड़ित वर्ग के लिए जो है वो पृथक निर्वाचन की मांग की। दूसरा स्टेटमेंट है Poona Samjhauta में, अ, वंचित वर्ग के लिए, अ, डिप्रेस पीपल्स के लिए, अ, जो है लोकल बॉडीज में यानी कि स्थानीय निकायों में और सिविल सेवा के अंदर जो है, अ, प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी। और तीसरा है the Indian National Congress did not take part in the third round table conference. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने तीसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया। तो क्या ठीक होगा आंसर इसका क्या होगा? तो ऑलमोस्ट सभी ने, एक दो को छोड़ दें, ऑलमोस्ट सभी ने डी बोला है, कुछ लोगों ने सी बोला है इसका आंसर 1 और 3, और कुछ का ए भी आ रहा है। ए का मतलब 1 और 2, बड़े मिक्स आंसर आ रहे हैं। हम्म, देखिए ये जो तीनों स्टेटमेंट है, इन, इन तीनों स्टेटमेंट में 3 में से 2.5 स्टेटमेंट ठीक है, आधा स्टेटमेंट गलत है। 2.5 स्टेटमेंट ठीक है, 3 में से 0.5 स्टेटमेंट गलत है, हाफ स्टेटमेंट गलत है। अब कौन सा गलत है बताता हूं। पहला स्टेटमेंट एकदम ठीक है। In the first round table conference, Doctor Ambedkar demanded separate electorate for the depressed classes. तो यस, उन्होंने मांग की थी पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, उसके बाद दूसरे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मांग की, उसके बाद वो पूना पैक्ट, वो मतलब मैकडोनाल्ड की योजना आई भी। तो पहला स्टेटमेंट एकदम ठीक है। नाउ तीसरे स्टेटमेंट को बता दूं पहले, ये भी एकदम ठीक है। इसलिए एकदम ठीक है क्योंकि the Indian National Congress did not take part in the third round table conference. Indian National Congress ने ना तो फर्स्ट में पार्ट लिया ना थर्ड में पार्ट लिया, केवल सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्ट लिया। ये भी ठीक है बच्चों। दूसरे में आप एक गलती कर रहे हो, जिन्होंने भी मतलब इस पर ध्यान नहीं दिया वो सेकंड में गलती कर रहे हैं। यहां तक ठीक है। In the Poona Pact, special provisions for the representation of depressed people, ये किया गया था, लेकिन कहां किया गया था? वो जो सीटें आरक्षित की गई थी 148 सीटें, 71 की जगह 148 सीटें, वो कहां की गई थी?
सीटें प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में, प्रांतीय विधायिकाओं में की गई थी। तो केंद्रीय विधायिका और प्रांतीय विधायिकाओं में पूना पैक्ट से रिजर्वेशन किया गया था। यहां उसने लिखा है लोकल बॉडीज, स्थानीय सरकार, स्थानीय निकाय यानी कि म्युनिसिपैलिटीज वगैरह। तो लोकल बॉडीज में रिजर्वेशन नहीं किया गया था पूना पैक्ट से। पूना पैक्ट से लेजिस्लेचर्स में व्यवस्था की गई थी सीटों के आरक्षण की। तो बस ये इतना हिस्सा इसका गलत है, आ, जो ये वाला हिस्सा है, तो लोकल बॉडीज वाला हिस्सा गलत है। यहां पर लेजिस्लेचर आएगा, लेजिस्लेचर में सीटें 71 की जगह प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में 148 सीट्स रिजर्व की गई थी, याद करिएगा। कहीं 147 लिखा है, कहीं 148, लेकिन वो लेजिस्लेचर में प्रोविंशियल में लिखा है या लोकल बॉडीज लिखा है। तो बस इस लोकल बॉडीज की वजह से ये सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाता है और आंसर 1 और 3 होता है, यानी कि सी आंसर होगा। बस सावधानी हटी दुर्घटना घटी। आईएएस का क्वेश्चन, अब तो पीसीएस का भी क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, उसको ब्रेक करिए, उसकी हर चीज जो उसमें दी गई है उसको निकालिए, वरना गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, इतनी सी गलती से उसने ट्विस्ट कर दिया, हल्का सा ट्विस्ट डाल दिया। 2005 का आईएएस का क्वेश्चन है। ऐसा नहीं कि आपका पढ़ा हुआ नहीं है, सब पढ़ा हुआ है, बता रहा हूं सारा पढ़ा हुआ है। जब रिवाइज नहीं करोगे तो लगेगा पढ़ा हुआ नहीं है, तो इसलिए अच्छे से पढ़ाई करेंगे, सब पढ़ा हुआ है। चलिए, मेहनत तो करनी पड़ेगी ना भाई, साथ में मेहनत नहीं करोगे तो ये इतना पढ़ाने का कोई फायदा नहीं होगा। मेहनत करिए, रिवाइज करिए, बार बार रिवाइज करिए। मैं कह रहा हूं वीडियोस को दोबारा देखिए। चलिए शुरू से देखिए उन्हें, सेकंड पार्ट से। फर्स्ट पार्ट में तो मैंने बुक्स बताई है, ये जो पूरी सीरीज है जो मैं चला रहा हूं, ये सीरीज को फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट से देखिए। चलिए अगले वाले पे आते हैं। Who among the following rejected the title of knighthood and refused to accept a position in the council of the Secretary of State for India? Who among the following rejected the title of knighthood and refused to accept a position in the council of the Secretary of State for India? अब ये एकदम अलग स्टोरी है, स्टोरी का हमारी स्टोरी का हिस्सा नहीं था, बट मुझे ये फैक्ट आपको बताना था क्योंकि एग्जाम में आया है, तो इसलिए ये मैं क्वेश्चन डाल दिया। अब यहाँ हम क्वेश्चन से ये चीज सीख लेंगे। इसका आंसर है, किसी को नहीं पता तो इसमें कोई गुनाह नहीं है। ये है जी के गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले को नाइटहुड दी जा रहा था, नाइटहुड की उपाधि दी जा रही थी, उन्होंने मना कर दिया, मुझे नहीं चाहिए नाइटहुड की उपाधि। गोपाल कृष्ण गोखले को सेक्रेटरी टू इंडिया ब्रिटेन में जो होता था उसकी काउंसिल में मेंबर बनाया जा रहा था, गोपाल कृष्ण गोखले ने उसको भी मना कर दिया। हमारे यहां तो अगर आज जो है ना सरकार अपनी गलत बात मनवाने के लिए अगर विधा सभासद भी बना देना तो हम सभासद के लिए सब कुछ छोड़ देंगे। पर गोपाल कृष्ण गोखले ने सेक्रेटरी टू इंडिया जो ब्रिटेन में बैठता था उसकी काउंसिल का मेंबर बनने से मना कर दिया। नाइटहुड जो कि उस समय का सबसे बड़ा अवार्ड होता था, ब्रिटिश साम्राज्य जो देता था, उसको लेने से मना कर दिया था। तो गोपाल कृष्ण गोखले ने ऐसा किया था। तो मॉडरेट्स ने ऐसा नहीं है त्याग नहीं किया है, उन्होंने भी खूब त्याग किया, उन्हें खूब पद मिले, उन्होंने छोड़ दिए हैं। ठीक है, तो एक ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए, कोई कह रहा है मैंने बताया था तो बताया था तो ठीक है, मुझे ऐसा लगा कि शायद ये बताने से मुझसे रह गया था, बताया था तो चलो अच्छी बात है, क्योंकि इतना कुछ पढ़ा दिया इतने दिन में, इतनी सारी बातें बताई हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन देखिए, Which of the following pairs are correctly matched? Champaran Rajendra Prasad, Ahmedabad mill Morarji Desai, Kheda Vallabh Bhai Patel. वो कह रहा है सही मैच कौन कौन से हैं। मैच नहीं करना, उसने मैच करके दे रखा है, उसने पूछा है कौन कौन से सही मैच है। 2005 का आईएएस का क्वेश्चन है। ये वहां से क्वेश्चन है कि गांधी जी के सत्याग्रह में कौन कौन लोग उनसे जुड़े, अलग अलग सत्याग्रह में अलग अलग लोग उनसे जुड़े थे। तो यस, चंपारण के अंदर राजेंद्र प्रसाद उनके साथ जुड़े थे, महादेव देसाई उनके साथ जुड़े थे, जेबी कृपलानी उनके साथ जुड़े थे, तो वो सब जुड़े थे। खेड़ा के अंदर वल्लभ भाई पटेल जुड़े थे। लेकिन अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के दौरान अनुसुईया बेन उनकी अनुयायी बनी थी, जो कि हमने पढ़ा था कि एक मिल मालिक की सिस्टर थी अनुसुईया बेन, तो अनुसुईया बेन उनके साथ जुड़ी थी। मोरारजी देसाई का नाम नहीं है, वैसे मोरारजी देसाई थे गुजरात के ही, लेकिन अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में हमने मोरारजी देसाई का नाम कहीं नहीं सुना था। तो आंसर होगा वन और थ्री, सही आप सबका यही आंसर है, गुड। तो आंसर होगा वन और थ्री, यानी कि सी। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। किसी बच्चे ने मुझसे ये क्वेश्चन उसमें भी पूछा था, मैसेज बॉक्स के अंदर, कमेंट सेक्शन के अंदर भी डाल रखा था चैनल के, तो उस पर आया हुआ क्वेश्चन भी है ये। आ, UPSC में। 2002 में आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है ये। During the Indian freedom struggle the Khudai Khidmatgars also known as red shirts called for. During the Indian freedom struggle the Khudai Khidmatgars also known as red shirts called for. भारतीय स्वाधीनता संघर्ष के दौरान खुदाई खिदमतगार, जिन्हें हम लाल कुर्ती वाले भी कहते थे, उन्होंने क्या मांग उठाई थी या किस चीज के प्रयास किए थे, किसकी कोशिशें की थी? A, the union of Pakhtun tribal areas in north west with the Afghanistan. B, the adoption of terrorist tactics and methods for terrorizing and finally ousting the colonial rulers. C, the adoption of communist revolution ideology for political and social reform. D, the Pathan regional nationalist unity and a struggle against colonialism. तो ए है पख्तून प्रजातियों का नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में जो है यूनियन बनाना। दूसरा था टेररिस्ट आतंकी तरीकों का इस्तेमाल करना और जो उपनिवेशवादी शासक है उनको डराकर भगाना। सी है साम्यवादी, कम्युनिस्ट तो साम्यवादी है, साम्यवादी क्रांति को, क्रांतिकारी सोच को अपने अंदर पैदा करना और सामाजिक सुधार करना। और D, the Pathan regional nationalist unity and a struggle against colonialism, साम्राज्यवाद के खिलाफ संघर्ष करना और पठानों की राष्ट्रीय एकता पैदा करना, पठानों में एकता पैदा करना। अब देखिए इसके अंदर ज्यादातर बच्चों का आंसर सी है, ठीक है। मेरे हिसाब से सी तो देखिए आपका आना नहीं चाहिए था, आपको सी से कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए था बच्चों। कंफ्यूजन होता तो ए या डी में होता, सी और बी में तो होता नहीं। खुदाई खिदमतगार किसने चलाया था? तो खुदाई खिदमतगार खान अब्दुल गफ्फार खान ने चलाया था, जिनको सीमांत गांधी भी कहते थे। गांधी जी के बहुत पक्के अनुयायियों में से एक बने वो। तो टेररिस्ट एक्टिव एक्टिविटीज तो करेंगे नहीं, तो बी तो वैसे ही हट गया। आतंकी घटनाएं तो करेंगे नहीं, तो बी तो वैसे ही हट गया। अब जो है सी पर आ जाओ। सी है साम्यवादी। खान अब्दुल गफ्फार खान साम्यवादी नहीं थे, क्रांतिकारी लोग साम्यवाद से ज्यादा प्रेरित हुए थे, कम्युनिज्म से प्रेरित हुए थे, गांधीवादी थे, तो ये इनका कोई साम्यवादी रेवोल्यूशन में भी कोई हाथ नहीं था, तो ये भी नहीं होगा सी, बिल्कुल नहीं होगा सी। साम्यवाद से तो सुभाष प्रेरित थे, भगत सिंह प्रेरित थे, जो क्रांतिकारी लोग थे वो थे, नेहरू प्रेरित थे, लेकिन कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन आइडियोलॉजी, क्रांतिकारी आइडियोलॉजी से तो ये प्रेरित नहीं थे। अब ए या डी में कंफ्यूजन है, इसका आंसर है डी। इसीलिए मैं इस क्वेश्चन को मैं लिखा, मुझे मालूम है इसमें गलती करेंगे तो मैं यही क्लैरिटी ला दूं आपके अंदर। देखिए, ये जो खुदाई खिदमतगार के लोग थे, ये लोग पठान लोग थे, ये पठान थे, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के पठान थे। तो उन्होंने दो आंदोलन चलाए, एक तो था वही गांधी जी का आंदोलन, साम्राज्यवाद का विरोध करना, कॉलोनियलिज्म का विरोध करना, और दूसरा था उनका कि पठानों के अंदर एकता लाना, पहले पठानों को एकजुट करना और उन पठानों को राष्ट्रीय आंदोलन में उतारना और साम्राज्यवाद का विरोध करवाना। तो ये पठानों का संगठन था खुदाई खिदमतगार जो है। तो इसका आंसर डी होगा, याद रख लीजिएगा, ठीक है। ए डी में से कुछ लगाते हैं मुझे दिक्कत नहीं होती, बी और सी तो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि बी और सी तो आप वैसी जुगाड़ लगा लेते और बी का तो वैसे ही लग जाता, सी का भी लग जाएगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, आंसर डी होगा इसका। अब ये असर्शन रीजन का क्वेश्चन है, कथन कारण का क्वेश्चन है। The Khilafat movement did bring the urban Muslims into the fold of the national movement. खिलाफत आंदोलन शहरी मुसलमानों को राष्ट्रीय आंदोलन में लेकर के आया। खिलाफत आंदोलन शहरी मुसलमानों को राष्ट्रीय आंदोलन में लेकर आया। Reason, there was a predominant element of anti-imperialism in both the national and Khilafat movement. राष्ट्रीय आंदोलन और खिलाफत आंदोलन दोनों में ही साम्राज्यवाद विरोधी तत्व उभरने लगे थे। राष्ट्रीय आंदोलन और खिलाफत आंदोलन दोनों में ही साम्राज्यवाद विरोधी तत्व जो है, साम्राज्यवाद विरोधी तत्व उभरने लगे थे। There was a predominant element of anti-imperialism in both the national and Khilafat movement. अब इसमें देखिए, अगर इस क्वेश्चन पे मैं जाऊं, आप लोग सोच रहे होंगे, बहुत सारे बच्चों ने बी देना शुरू कर दिया है, ए भी दिया है, ए आदित्य किशोर का ए है, ए बी ए बी चल रहा है। यस, आंसर तो इसका ए या बी में से ही कोई होगा। मेरे हिसाब से इसका आंसर ए होना चाहिए। क्यों समझा देता हूं। आंसर इसका ए होना चाहिए। ए का मतलब क्या है कि कथन भी ठीक है और कारण भी ठीक है।
कथन भी ठीक है और कारण भी ठीक है, और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। रीजन डिफाइंस द असर्शन। कैसे बात करते हैं, देखिए जो कथन क्या कह रहा है कि खिलाफत आंदोलन ने शहरी मुसलमानों को राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल किया। यस, याद करिएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद, मोहम्मद अली, ये सब वो थे जो कि ट्रेडिशनल मुस्लिम से अलग हट करके जो कि अलीगढ़ आंदोलन की तरफ सोचते थे और राष्ट्रीय आंदोलन से दूर रहना चाहते थे। ये लोग मुस्लिम लीग के भी आलोचक थे और इन लोगों ने युवाओं को राष्ट्रीय आंदोलन में आने के लिए प्रेरित किया आ, और कोशिश की कि युवा, शहरी युवा जो है राष्ट्रीय आंदोलन में, शहरी युवा मुसलमान राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल हों। तो यस, नेशनल मूवमेंट में लाने की कोशिश की, ये कथन ठीक है। क्यों कर पाए वो ऐसी कोशिश, क्यों उन्हें इसमें सफलता मिल रही थी? ऐसा इसलिए हो रहा था कि ये जो युवा मुसलमान था, ये भी, ये जो युवा मुसलमान था ये भी साम्राज्यवाद विरोधी उसके अंदर सोच पैदा हो रही थी। तो उसके अंदर भी साम्राज्यवाद विरोधी सोच पैदा हो रही थी। जो खिलाफत का मुद्दा था वो भी साम्राज्यवाद के खिलाफ प्रेरित कर रहा था, क्योंकि ब्रिटेन अपना शासन विस्तार कर रहा था और जहां-जहां फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में विस्तारित कर, मतलब उस उस दौर के अंदर जो एक साम्राज्यवाद को फैलाने की कोशिशें हो रही थी और जिन राष्ट्रों पर कब्जा हो रहा था उन राष्ट्रों के साथ दुर्व्यवहार होता था। तो इसको देख करके भारतीय युवा मुसलमान, जो यंग मुसलमान था, पढ़ा लिखा मुसलमान, ये अब नाराज हो रहा था। तो भारतीय मुसलमानों में चाहे वो खिलाफत से प्रेरित हो, चाहे वो राष्ट्रीय आंदोलन से प्रेरित हो, उनके अंदर साम्राज्यवाद विरोधी भावना जाग रही थी। मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना मोहम्मद अली, अली ब्रदर्स जो थे, इन लोगों ने इस बात को भांप लिया था और अब इन्होंने अलीगढ़ आंदोलन के चंगुल से और मुस्लिम लीग के चंगुल से जो है आ, मुस, आ, मुस, जो अर्बन शहरी पढ़े लिखे मुसलमान थे, युवा मुसलमान थे, उन युवाओं को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने की कोशिश कर दी थी। तो रीजन भी सही है और एक्सप्लेन भी करता है, क्योंकि रीजन ये कहता है कि क्योंकि पहले से उनके अंदर युवाओं में साम्राज्यवाद का विरोध था, उनके अंदर साम्राज्यवाद विरोधी भावना थी, इसीलिए खिलाफत मूवमेंट उन युवाओं को, मुसलमानों को जो है जोड़ पाया नेशनल मूवमेंट के साथ। कोई कह रहा है, यामिनी कह रही है बट सर रीजन में कहीं मुस्लिम तो मेंशन नहीं है। There was a predominant element of anti-imperialism in both the national and Khilafat movement. ठीक बात है, खिलाफत मूवमेंट अगर लिखा है तो वो मुस्लिम वेल अंडरस्टूड है। तो मैं वही कह रहा हूं कि नेशनल मूवमेंट तो एंटी इंपीरियलिस्टिक था ही, लेकिन खिलाफत मूवमेंट भी एंटी इंपीरियलिस्टिक था, साम्राज्यवाद के खलीफा से ही तो आया था। साम्राज्यवाद को फैलाने के दौर में ही खलीफा के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा था, तो उससे मुसलमान नाराज थे, तो वो साम्राज्यवाद से भी नाराज थे, क्योंकि उसी साम्राज्यवाद के प्रोसेस में ही तो खलीफा के साथ गलत किया जा रहा था। तो खिलाफत भी साम्राज्यवाद इंपीरियलिज्म के खिलाफ था और नेशनल मूवमेंट तो था ही इंपीरियलिज्म के खिलाफ। तो इसमें मुस्लिम शब्द ना आया हो, लेकिन उसने खिलाफत मूवमेंट दे दिया है, तो वो वेल अंडरस्टूड है कि वो मुस्लिम्स को ले रहा है उसके अंदर, शामिल कर रहा है उसके अंदर, इसलिए ठीक है। I hope बात समझा पाया हूंगा। तो ये बचे हुए क्वेश्चंस थे जो कल मैंने मेरे से छूट गए थे, मतलब टाइम नहीं बचा था, तो ये क्वेश्चंस हमने सारे कर लिए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ और क्वेश्चंस हैं। I hope आपको जो है ये वाली आज की एक्सरसाइज भी अच्छी लगी होगी और उसने दिमाग को थोड़ा खोला होगा, क्वेश्चन करने का तरीका समझ में आया होगा और ये भी समझ में आया होगा कि सारे पढ़े हुए हैं, आप पढ़े हुए हैं लेकिन हम पढ़े हुए में गलती करते हैं। मैं अक्सर कहता हूं प्री उन बच्चों का नहीं निकलता जो मुश्किल सवाल हल करते हैं, प्री उन बच्चों का निकलता है जो आसान सवाल गलत नहीं करते। और आसान कौन सा सवाल है? जो आपके पढ़े में से आ जाए। इतना बड़ा जीएस है, इतना वाइडर जीएस है, कोई और बैठ के पेपर बनाएगा तो आपका पढ़ा हुआ कितना परसेंट आएगा, और उसमें आप गलती ना करें अगर, तो आप गो थ्रू हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने पढ़ा लिखे में से गलतियां कर, ज्यादा से ज्यादा करनी शुरू कर दी तो फिर बाहर होने के चांस हो जाते हैं। तो बहुत जरूरी है कि आप रिवीजन करें, ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करें और इनको सॉलिड करें। जहां कंसेप्चुअल प्रॉब्लम है, गलती की है, उन कंसेप्ट्स को रिवाइज करिए, दोबारा से वीडियोस देखिए, उन लेक्चर्स को सुनिए। अब तो आपको मेरे लेक्चर को बार-बार सुनने का भी मौका यहां से मिल जा रहा है, तो दोबारा से सुन करके उनको क्लियर करिए। सारी कहानी उन्हीं लेक्चर्स में है, सारे क्वेश्चंस उन्हीं लेक्चर से सॉल्व हो रहे हैं। ठीक है, तो I hope ये सेशन आपके लिए फायदेमंद रहा होगा, इसीलिए मैंने बचे हुए क्वेश्चंस भी करा दिए। मैंने 10 ईयर से लगभग सारे क्वेश्चंस ढूंढ लिए जो अब तक हमने पढ़ा है, उसमें जो क्वेश्चंस आए हैं, क्वेश्चंस तो अभी बहुत आए हैं, तो अभी हमें आगे पढ़ना भी है। एक आधा कोई छूट गया होगा तो छूट गया होगा 10 ईयर में से, तो मैं उसको आगे कभी फिर कवर कर लूंगा। मैक्सिमम क्वेश्चंस कवर कर दिए हैं मैंने जो आईएएस के आए हुए क्वेश्चंस हैं, पीसीएस के तो कर ही लेंगे आप। ठीक है, तो I think आप लोगों को मदद हुई होगी। और तो बस आज का सेशन फिर यहीं रखता हूं, 10:30 हो गया है, तो आज क्लास को यहीं रखते हैं। अब इससे आगे कल की क्लास में अब हम पढ़ेंगे, कल क्लास होगी, कल की क्लास में हम गांधी के हरिजन मूवमेंट पर, अंबेडकर जी के हरिजन आंदोलन पर थोड़ी बात करेंगे। जो समय बचेगा उस समय में आपके बचे हुए जो, जो आपकी क्वेरीज हैं, जो आपने मुझसे सवाल चैनल पर पूछ रखे हैं, उन सवालों के आंसर बचे हुए समय में कर दूंगा। तो हम कल से फिर से पढ़ाई शुरू करते हैं। नया पढ़ने से पहले बहुत जरूरी, आज ये सेशन इसलिए भी किया ये बताने के लिए कि नया पढ़ते जाएं और पुराना भूलते जाएं। उससे अच्छा है कि नया थोड़ा कम पढ़ लें और पुराना जो है याद रखें। बेसिकली पुराने को याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए कितने सारे सवाल इसमें से बने हैं जो अभी तक हमने पढ़ा है और कितने डिफरेंट स्टाइल से बने हैं। बस आई होप पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो आपको क्या करना है आपको मालूम है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। मुझे तो आपको बस अब गुड नाइट कहना है। कल मिलते हैं। आज मैंने वीडियो, तीन वीडियो डाले हैं, एक करंट का वीडियो डाला है, एक मैथ्स का वीडियो डाला है और आज एक ये मेरी लाइव क्लास हो गई है। तो आज आपको तीन लेक्चर्स मिले हैं सुबह से, तो जिन्होंने ना देखा हो बाकी दो लेक्चर्स भी देखिएगा। अब मेरी कोशिश ये रहेगी कि आपको एक दिन में तीन लेक्चर्स तो मिलते रहें। धीरे धीरे चार लेक्चर पर भी आ जाऊंगा। अगले एक हफ्ते के अंदर ऐप प्ले स्टोर पर आने वाला है। कुछ उसमें टेक्निकल एरर्स हो रही थी जो मैंने दूर करवा रहा हूं अभी, तो उसके बाद हमारा एक हफ्ते में प्ले स्टोर पर ऐप आ जाएगा और हमारी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह की क्लासेस भी ऑलमोस्ट हफ्ते भर के बाद हम स्टार्ट कर देंगे। जैसे ही ऐप आ जाएगा उसके बाद हम अपने पब एड की क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे और एक और क्लास भी जीएस की स्टार्ट होने वाली है। ठीक है, तो अब पढ़ने का प्रेशर आप पर बढ़ता जा रहा है, मैं बता रहा हूँ अगले एक हफ्ते के अंदर देखिए और बढ़ा दूंगा। आज तीन लेक्चर दिए, धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे वीडियोस। पढ़ाई करिए मन लगा के। गुड नाइट। ठीक है।